जैम आता दी गुर्मा को सब्सक्राइब करने के लिए सब्सक्राइब के बटन को दबाएं और साथ ही घंटी के निशान को दबाएं ग्यानवर्दिक वीडियो को देखने के लिए हमसे जुड़े रहें जैम आता दी दोस्तों तक कैसे हैं आप सब तो दोस्तों विश्या जिरू में एक नए वीडियो के साथ तो दोस्तों आज हम बात करेंगे दशेहरे के बारे में कुछ ऐसे उपाया बताओंगे आज मैं आपको जो दशेहरे के दिनियादी आप कर लेते हैं तो आपकी धन खत्म हो सकती है और आपकी सारी परेशानीया खत्म हो सकती हैं तो दोस्तों आई बात करेंगे इस विशेह पर पर श्रीराम ने उसी के प्लक्ष में विजय दश्मी का पर्व मनाया जाता है दशेरे का त्योहार मनाया जाता है दशेरे का त्योहार है वो अश्विन माह की क्रश्म पक्ष की दश्मी को मनाया जाता है दोस्तों शास्त्रों के अनुसार इस दिन लोग शास्त्र पूजा भी करत हैं दोस्तों सबसे पहला उपाए हैं दशेरे के दिन दुपहर में घर के इशान कोण में शुद्ध भूमे पर चंदन कुमकुम और पुश्प से अश्ट दल कमल की आकरती बनाएं और उसका पूजन करें तर्था देवी जया विजया का स्मरण करें पूजन करें इसके बाद शमी व्रक्ष की पूजा करें इसके बाद आप व्रक्ष के पास थोड़ी सी मिट्टी लेकर अपने घर में ले आएं ऐसा माने जाता है कि आसा करने से आपके कोई भी रुके हुए काम है वो पहुत जल्द बन जाएंगे घर से गरीबी जाती रहेगी पैसे की कभी कमी नही आएगी दोस्तों दूसरा उपाए है यदि आप कानुनी दावपेज से परेशान है मुकदमे में फसे हुए है तो आपको दशेहरे के दिन शमी के व्रक्ष की आपको पूजा करनी है और शाम को उसके नीचे आपको दिया जलाना है ऐसा माना जाता है यदि विजय दश्मी के दिन ऐसा किया जाए तो मुकदमे में विजय मिलती है और धन की प्राप्ति होती है दूसरो तीसरा उपाए है संकट हरने में संकट मोचन भगवान हरुआन जैसा कोई नहीं है यदि आपके सामने किसी प्रकार का संकट हो तो दशेहरे के दिन सुबह गुडचने और शाम को लड़ों का भोग लगा कर प्रातना करें इससे हरुआन जी आपकी रक्षा करेंगे और आपके सारे बिगड़े होए काम बन जाएंगे आपको किसी प्रकार का भे नहीं रहेगा दूसरो चोथा उपाए है हर जगे शेतर में विजय पाने के लिए दशेहरे के दिन देव पूजन करें और उन्हें दस प्रकार के फल चड़ाएं वर गरीबों में भी बाटें फल बाटे समय ओम विजय नमह मंत का जब करें और ऐसा उपाए दशेहरे के दिन दुपहर के समय आप कर सकते हैं पांश्वा उपाए हैं किसी को अपने बूरे कार्यों के लिए यमलो का भै सता रहा हो चिंता रहती हो कि यमलो में मुझे मृत्यों लोग में क्या फल मिलने वाला है उसके लिए हैं दशेहरे के दिन मां काली का ध्यान करते हुए उनसे शमा मांगे और काले दिल चड़ाए माना चाता है कि ऐसा करने से यमलो की यातनाव का जो भाईर होता है वो हो जाता है दोस्तों यह चोट चोटी से उपाई या आज आप दशेहरे के दिन कर सकते हैं ऐसा करने से आपको बहुत सारे लाब होंगे धनकी प्राप्ती होगी और अगर आपको मृत्यों लोग का भाई सताता है वो भी जाता रहेगा तो दोस्तों यह चोटी से वीडियो दशेहरे के विशह में अगर अच्छी लगे तो लाइक जरूर करें शेयर करें कमेंट करें और चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लें तो दोस्तों आप सबको मेरे तरफ से विशू वेरी हैपी दशेहरा बहुत सारी शुपकान आप सबको दशेहरे कि दोस्तों मिलेंगे ऐसी किसी नई वीडियो के साथ तब तक के लिए जैमा दादी